जब विरोध अपने हक के लिए किया जाता है दोस्तों तो बड़ी से बड़ी तानाशाह सरकार भी झुकने के लिए तैयार हो जाती है। इस बार भी ऐसा ही हुआ है। एक फैसला जो कि पत्रकारिता क्षेत्र के लिए एक बहुत बड़ा झटका हो सकता था, लेकिन उसका विरोध हुआ और केंद्र सरकार उस फैसले को टालने पर इस वक्त मजबूर हो चुकी है। जी हाँ, घुटने टेक दिए हैं केंद्र सरकार ने दोस्तों। किस फैसले पर किया है और इससे पहले किस फैसले पर विरोध हुआ था, ये इस खबर में आपको बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, 17 जनवरी को एक मसौदा लाया गया था। ये जो मसौदा है ये देश का आईटी मंत्रालय लेकर आया था। इस आईटी मंत्रालय के मसौदे में साफ तौर पर लिखा हुआ था कि पीआईबी, जी हाँ, पीआईबी जो है वो एक फैक्ट चेकिंग इकाई, केंद्र सरकार की फैक्ट चेकिंग इकाई हर खबर का फैक्ट चेक करेगी और अगर वो खबर उसे गलत लगती है तो हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को उस खबर को या फिर उस पर्टिकुलर कंटेंट को हटाना पड़ेगा। लेकिन उसके बाद इस पूरे मसौदे का विरोध हुआ, इस पूरे फैसले का विरोध हुआ और अब सरकार ने क्या किया है दोस्तों, ये आपकी स्क्रीन पर है। ये खबर कहती है कि सरकार ने फैसला पलट दिया है और वापस लेने का फैसला किया है। जी हाँ, विरोध के बाद केंद्र सरकार ने फैक्ट चेक नियम को टालने का फैसला किया है। नए आईटी नियमों में प्रस्तावित संशोधनों पर हंगामे के बीच केंद्र सरकार का चारों तरफ से विरोध हो रहा था। चारों तरफ से किन-किन संगठनों ने विरोध किया, किन-किन एसोसिएशंस ने विरोध किया, ये मैं आपको आगे बताऊंगी नाम सहित दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि चारों तरफ से विरोध हुआ और विरोध के बाद जो प्रस्तावित नियम पारित होने वाला था, जल्द ही लागू हो जाता, उस पूरे फैसले को वापस लेने का जो निर्णय है वो केंद्र सरकार ने ले लिया है दोस्तों। देखिए, फैक्ट चेक नियम को टालने का फैसला लिया सरकार ने। केंद्र सरकार के इन प्रस्तावित नियमों में क्या था? इन प्रस्तावित नियमों के मुताबिक प्रेस सूचना ब्यूरो यानी पीआईबी, जी हाँ दोस्तों, एक इकाई है, फर्जी खबरों की जांच करने का अधिकार इस पूरी इकाई को दिया गया था इस प्रस्ताव के मुताबिक। साथ ही अगर यह अधिकार का उपयोग वो करती तो कई सवाल उस पर खड़े हो रहे थे। सरकार का कहना था कि वो जो इकाई है वो ही किसी भी खबर की जांच करेगी अगर उसमें सरकार की आलोचना होती है, जैसा आप अच्छी तरीके से जानते हैं। एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको बीबीसी डॉक्यूमेंट्री का उदाहरण दे देती हूँ। बीबीसी डॉक्यूमेंट्री भारत में रिलीज होने से पहले ही बैन कर दी जाती है दोस्तों, क्योंकि उस डॉक्यूमेंट्री में 2002 के गुजरात दंगों का पूरी तरीके से जिक्र है और उस पूरे दंगों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भूमिका का भी जिक्र है, जिस पर कई सवाल खड़े होते, लेकिन उसके रिलीज होने से पहले ही उसको मनगढ़ंत बताते हुए, उसे प्रोपेगेंडा बताते हुए बैन कर दिया गया। तो ये एक उदाहरण के तौर पर आप समझ सकते हैं कि जब एक डॉक्यूमेंट्री को रिलीज होने से पहले ही बैन किया जा सकता है, वो भी इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की आलोचना उसके बाद हो सकती थी, यही रीजन है कि उसको बैन कर दिया गया। तो आप सोचिए कि पीआईबी जो कि केंद्र सरकार के तहत ही काम करने वाली एक फैक्ट चेकिंग इकाई होती, अगर वो किसी खबर का फैक्ट चेक करती तो इसकी क्या गारंटी है कि वो जो खबर है वो खबर वाकई में गलत होती? क्या इसकी कोई गारंटी ले सकता है कि उस खबर में पीएम मोदी की आलोचना नहीं हुई होगी? आलोचना होगी, इसीलिए फैक्ट चेक करके उस खबर को हटाया जाएगा। ये कहीं ना कहीं आरोप लग रहे थे केंद्र सरकार के इस फैसले के बाद, जिसके बाद विरोध स्वरूप अब केंद्र सरकार ने जो फैसला लिया है वो आपके सामने है दोस्तों। अब किन किन एसोसिएशंस ने विरोध किया था, जैसे मैंने आपको कहा, नाम बताऊंगी आपको बता देते हैं। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया पत्रकारों का एक बड़ा समूह है, आ, साथ ही देखिए पत्रकारों के संरक्षण, उनके अधिकारों के लिए हमेशा लड़ाई करता है। Indian newspaper society, news broadcaster and digital association, इन सभी एसोसिएशंस के कड़े विरोध के बाद ये फैसला जो है केंद्र सरकार ने लिया है कि अब जो पहले प्रस्ताव आने वाला था वो नहीं आएगा, पलट दिया गया है पूरे फैसले को। इन सभी ने कहा था कि ये जो पीआईबी है इसको व्यापक अधिकार मिलेगा इस पूरे फैसले के जरिए, जिसके चलते सेंसरशिप होगी। जी हाँ, सेंसरशिप की आशंका यहाँ पर जताई गई थी। अब 24 जनवरी को हुआ ये है दोस्तों कि ये जो फैसला है ये कैसे पलटा। देखिए 24 जनवरी को इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा था कि प्रस्तावित नियमों पर हितधारकों के साथ अकेले अगले महीने हम परामर्श करेंगे, पर सरकार ने इस फैसले को टालने का मन बना लिया है, ये साफ तौर पर इसके जरिए कहा जा सकता है। देखिए कब आया फैसला, जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा 17 जनवरी को फैसला आया था। मंत्रालय की वेबसाइट पर ये जो मसौदा है ये अपलोड किया गया था और पीआईबी फैक्ट चेकिंग इकाई द्वारा फर्जी फेक मानी गई किसी भी खबर को सोशल मीडिया मंचों समेत सभी मंचों से हटाना पड़ेगा, ये इस मसौदे में मेंशन था। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय ने सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 के एक संशोधन मसौदे में ये बात सारी कही थी दोस्तों, जो मैंने आपके सामने रखी है। अब जैसा मैंने आपको बताया, एडिटर गिल्ड्स ऑफ इंडिया ने यह कहा था कि सरकार अकेले फर्जी खबर नहीं तय कर सकती है, यानी सरकार को यह अधिकार नहीं है कि वो अकेले फर्जी खबर तय करेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब फैक्ट चेकिंग इकाई केंद्र सरकार के अधीन आती है तो हम कैसे भरोसा कर लें कि वो जो फैक्ट चेक होगा वो सही होगा, क्योंकि बहुत सारी एजेंसियां हैं दोस्तों इस देश में, केंद्रीय एजेंसियां जिनके मुताबिक वो स्वतंत्र एजेंसियां हैं, उनके ऊपर किसी का हाथ नहीं है या वो किसी के इशारों पर नहीं चलती। लेकिन किस तरह से एक एक करके विपक्ष के नेताओं को निशाना बनाया जाता रहा है बीते सालों में, ये आपने भी देखा है, हमने भी देखा है। तो केंद्र सरकार की तमाम वो जो एजेंसियां हैं उन पर सवाल खड़े होते रहे हैं। केंद्र सरकार से रिलेटेड जितने भी संगठन हैं, अगर उनके द्वारा कोई बात की जाती है या उनके द्वारा कोई फैसला लिया जाता है, उस फैसले में कुछ ना कुछ ऐसी चूक जरूर नजर आती है जो कि संदेह पैदा करती है कि शायद ये भी केंद्र सरकार के इशारों पर ही हुआ है। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो पीआईबी फैक्ट चेकिंग इकाई होगी ये किसी भी उस खबर का फैक्ट चेक नहीं करेगी जिस खबर में आपकी आलोचना ना हुई हो। तो यही कारण है दोस्तों कि इस पूरे फैसले पर सवाल खड़े होने शुरू हो गए, विरोध होना शुरू हो गया और उसके बाद ये फैसला जो है लिया गया है। इससे पहले जब ये पूरा फैसला सामने आया था तो इस पूरे फैसले पर fact checking website Alt News के जो संस्थापक हैं प्रतीक सिन्हा, उन्होंने कहा था कि समस्या ये भी है कि पीआईबी किन खबरों का फैक्ट चेक करता है, फैक्ट चेक करने का किस किन खबरों का फैसला लेता है और किन को वो नजरअंदाज करता है। ये कहना कि सिर्फ पीआईबी फैक्ट चेकिंग इकाई ही तय करेगी कि क्या सच है और क्या झूठ है, बताता है कि सिर्फ सरकार के खिलाफ गलत सूचना को हटाया जाएगा, अन्य सभी गलत सूचनाओं को ऑनलाइन बने रहने की अनुमति दी जाएगी। तो इन्होंने वही कहा जो हम कहीं ना कहीं सवाल उठा रहे हैं दोस्तों। इन्होंने यही बात एकदम सटीक जानकारी के साथ कही है कि क्या आपके पास ये गारंटी क्या है कि आप कौन सी खबरों का चयन करेंगे और कौन सी खबरों का नहीं करेंगे। अब इस मसौदे को लेकर एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने एग्जैक्टली क्या कहा था, क्या विरोध में कहा था, वो आपको बता देते हैं। देखिए, उन्होंने कहा कि सरकार ये अकेले तय नहीं कर सकती है कि सोशल मीडिया पर चलने वाली कौन सी खबर गलत है, कौन सी नहीं है। इसीलिए सरकार को आईटी नियमों में मसौदा संशोधन को हटाकर डिजिटल मीडिया के नियामक ढांचे के लिए परामर्श की नई पहल शुरू कर देनी चाहिए। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने कहा है कि अगर फर्जी खबरों का निर्धारण करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ सरकार के हाथों में होगा तो इससे सेंसरशिप की स्थिति पैदा हो जाएगी। गलत खबरों से निपटने के लिए पहले से ही कई कानून हैं, तो आप उन कानून का इस्तेमाल करने की बजाय पीआईबी को इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंप रहे हैं जिस पर किसी को भरोसा भी नहीं हो पा रहा है। यही कारण है कि एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया, जो कि भारत में स्थित पत्रकारों का एक गैर लाभकारी संगठन है दोस्तों, उसने विरोध किया और उसके जैसे कई संगठनों ने विरोध किया, जिसके बाद सरकार बैकफुट पर आने पर मजबूर हुई है। अब देखना यह होगा कि इस तरीके का जो विरोध है कितने फैसलों के लिए एक मिसाल कायम करता है, क्योंकि सरकार बीते समय से कैसे कैसे फैसले लेकर आई है दोस्तों, और उन फैसलों को वापस दिलवाने में या सरकार को अपने फैसले पर बैकफुट पर ले जाने में काफी संगठन जो है नाकाम रहे हैं। लेकिन पत्रकारों के इन संगठनों ने वाकई कमाल कर दिया कि ये लोग अंत तक खड़े रहे हैं और अभी जो सरकार के बैकफुट पर आने की खबर है ये चौंकाने वाली है दोस्तों। बहरहाल, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।